समाजवादी पार्टी से अलग रहे शिवपाल यादव अब फिर समाजवादी पार्टी के साथ उनके समर्थन में हैं, तो आपको क्या लगता है कि आने वाले समय में समाजवादी पार्टी और शिवपाल यादव की क्या स्थिति होगी?
देखिए, बिखरा हुआ समाज कभी शासक नहीं बन सकता। शिवपाल जी साथ गए हैं और साथ रहे हैं, बाईस के भी चुनाव में रहे हैं और फिर साथ गए हैं। उस समय उतना रुचि नहीं थी जितना इस समय उनको तवज्जो और रुचि दिख रही है। तो कर का लेंगे, जस करनी उस भोग विधाता, नरक जात काहे पछताता। जब आपकी सरकार थी तब आपने पटेल को, मौर्या को, चौहान को, बिंद को, केवट को, मल्लाह को, राजभर को, आरक को, अर्गवंशी को, बंजारा को, बहेलिया को, लोहार को, कोहार को, नाई को, गोंड को, तब तो आपने याद ही नहीं किया। आपके साथ वोट देने वाली बड़ी संख्या में जोल्हा, दुनिया अंसारी, साईं, दर्जी, फकीर, शेख सैयद, पठान, उसका भी आप नहीं हुए।
swami prasad Maurya तो गए हैं उनके साथ।
वो तो जाते हैं जहां सरकार बनवाने जाते हैं।
swami prasad Maurya आपको लेकर के बड़ा उल्टा सीधा बयान देते हैं कि ओम प्रकाश राजभर बहत्तर छेद वाली चलनी है, उनका कहीं कोई वजूद नहीं है, वो सिर्फ फर्जी माहौल बनाया करते हैं।
वो एक चोर साइकिल चोर दूसरे को साइकिलिए चोर समझता है। अगर वो मर्द होते, ईमानदार होते, तो कांसी राम जी बहुजन समाज पार्टी मायावती के साथ रहते। वो बदल बदल करके भाग के गए कहाँ? चार बार मंत्री थे, तब न रामचरितमानस की चौपाई याद आई, ना महिलाओं का अपमान समझ में आया, ना पिछड़े दलित का अपमान समझ में आया। जब सत्ता जाते देखा तो रामम शरणम गच्छामि, उसी राम तुलसीकृत रामचरितमानस पर माला फूल चढ़ाया, अगरबत्ती दिखा करके बेटी को सांसद अपने मंत्री बने। पांच साल अगर लायक होते उनकी सरकार में अड़सठ हजार पांच सौ शिक्षक भर्ती में रिजर्वेशन में जो छूट पांच परसेंट मिलती है नहीं मिली। जब मैं बोलता था सदन में तो मुस्कुरा रहे थे। उनहत्तर हजार शिक्षक की भर्ती किस सरकार में हुई है? पिछली सरकार में। मंत्री थे, कहाँ थे ये पिछड़ों की बात करने वाले? ये मुर्दा नेता हैं, ये स्वार्थी नेता, लालची नेता हैं कि हमको जल्दी सत्ता मिल जाए, हम सत्ता में बने रहें। पांच साल बीजेपी के साथ मलाई काटे, फिर सोचे कि सत्ता बदल जाएगी। तब रा, रामम शरणम गच्छामि छोड़ करके अखिलेशम शरणम गच्छामि।